नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आज का जो मैच है वो है सनराइजर्स हैदराबाद और Royal challengers Bangalore, और आरसीबी के ग्राउंड पर ये मैच होने जा रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है क्योंकि देखिए आरसीबी जो है इतनी अच्छी टीम होने के बावजूद भी उनके अंदर की जो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि उनको थोड़ी सी बैकफुट पर लेके आ रही है। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग अच्छे से थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से आज का मैच चल सकता है, बैटिंग ऑर्डर किस तरीके से काम करने वाला है, कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो सी और वीसी किस सेक्टर से निकलने के चांसेस सबसे ज़्यादा है, इसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा बात करेंगे। बॉलिंग ऑर्डर के ऊपर बात करेंगे कि किस तरीके से जो है बॉलिंग ऑर्डर हमारा काम करने वाला है। और दोस्तों कल के लिए माफ़ी चाहता हूं क्योंकि कल मैं लाइव नहीं आ पाया था, कल डबल हेडेड मैच था तो बहुत ज़्यादा मतलब कि मेरे लिए थोड़ा सा सुबह पाँच बजे से उसका कंटिन्यू लगा, थोड़ा थोड़ा सा आराम करने गया बट आँख लग गई, पता ही नहीं चला। सात पच्चीस सात सात छब्बीस में मेरी आंखें खुली है, तो उस टाइम फिर से वो चीज़ें नहीं हो पाती जल्दी जल्दी में। खैर उसके लिए आज मैं लाइव आऊँगा और सबसे पहले आज इस वीडियो के अंदर हम लोग एक एक करके डिटेल्स देखते हैं, सारी जानकारी इकट्ठा करते हैं और आज का मैच अच्छा जा सकता है। मैंने कल शाम के मैच के बारे में बोला था, सुबह ही बोला था कि शाम का मैच रिस्की हो सकता है, दिन वाला मैच अच्छा गया है और I hope कि आप बहुत सारे लोगों का अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ होगा। चलिए बात करते हैं आज का मैच किस तरीके से जाने वाला है। वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए छोटी छोटी चीज़ों ना, छोटी छोटी बातें जो होती हैं अगर आप उसको मिस कर देंगे, मान लीजिए कि मैं कब क्या बोला और वो कौन सी ऐसी बात है जो आपके दिमाग में क्लिक करेगी और वही बात अगर आप मिस कर दिए तो शायद टीम में गड़बड़ हो सकती है। मेरा कहना ये है, इसीलिए वीडियो को स्किप करके देखने का मतलब है नुकसान उठाना। और जो लोग आके बाद में नेगेटिव कमेंट करते हैं ये वही लोग होते हैं जो स्किप करके देखते हैं, जो पूरा देखते हैं वो ओवरऑल 90% प्रॉफिट में है। चलिए देखते हैं स्क्रीन पे आज का रिकॉर्ड क्या कहता है। Royal challengers Bangalore versus Sunrisers Hyderabad, तीसवां मैच है ये और साढ़े सात बजे से होगा आज पंद्रह अप्रैल 2024। ठीक है, एम चिन्नास्वामी स्टेडियम बेंगलुरु यानी बेंगलोर में ये मैच होने जा रहा है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पे पिच के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, पिच का जो रिपोर्ट क्या कहता है, स्कोरिंग पैटर्न किस तरीके से यहाँ पर काम करने वाला है, उसके बारे में हम लोग सबसे पहले आज बात करेंगे। एक एक करके पॉइंट टू पॉइंट सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, इसलिए ध्यान से देखिएगा और कॉपी पेन निकाल लीजिए दोस्तों, बिल्कुल कॉपी पेन नहीं निकालिएगा तो नुकसान उठाना पड़ सकता है। कॉपी पेन निकाल कर और उसके ऊपर वर्क करना शुरू कीजिए अगर आपको अच्छा फैंटेसी में खेलना है तो। देखिए यहां पर सबसे पहले हम लोग बात करते हैं स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्पिनर्स के ऊपर। ठीक है, अब अगर ध्यान से देखा जाए तो स्पिनर्स को कितने विकेट मिल रहे हैं फर्स्ट इनिंग में, स्पिनर्स को कितने विकेट मिल रहे हैं सेकेंड इनिंग में। अगर हम एक थोड़ा सा आंकड़ा निकालें तो एक से तीन विकेट है फर्स्ट इनिंग में, और जीरो से जीरो से दो विकेट हो सकता है आपको कहां पर, सेकेंड इनिंग में। हालांकि एक बार ऐसा हुआ है जब यहां पर पांच विकेट जो है स्पिनर्स को मिले हैं, नहीं तो एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, बस यही है। तो यही मानकर चलिए कि एक से तीन और जीरो से दो, यानी कि टोटल दोनों इनिंग में मिला के चार विकेट मैक्सिमम, तीन से चार विकेट स्पिनर्स लेके जा सकते हैं। बट कंडीशन कुछ भी हो सकता है, हो सकता है स्पिन फ्रेंडली विकेट भी हो जाए, वो मैं आपको टेलीग्राम पे बताऊंगा। अब आइए बात करते हैं फास्ट बॉलर्स की। तो फास्ट बॉलर्स की अगर थोड़ा सा ध्यान से देखा जाए, ठीक है, तो दो से चार विकेट फर्स्ट इनिंग में और सेकेंड इनिंग में दोस्तों थोड़ा सा ज्यादा है, ठीक है, चार से आठ विकेट भी हो सकता है फास्टर्स का सेकेंड इनिंग में। अब रेशियो देखें, सबसे पहले हम ये देखते हैं कि क्या हुआ, लास्ट के तीन मैचेस का रिकॉर्ड देखते हैं। सबसे पहले देखिए आर जब यहां पर 2023 में जब पहला मैच हुआ था, ठीक है, तो यहां पर एमआई ने एक सौ इकहत्तर रन बनाए थे सात विकेट पर और आरसीबी वो रन चेस कर लिया था, ठीक है। यहां भी फर्स्ट मैच जो हुआ पंजाब किंग्स ने बनाया एक सौ छिहत्तर रन छह विकेट पर और ये मैच भी आरसीबी ने चेस कर लिया था। इसके बाद आरसीबी ने बनाया था एक सौ बिरासी रन छह विकेट पर और केकेआर ने इस मैच को एक सौ छियासी रन बनाकर चेस कर लिया था। अब देखिए थोड़ा सा कि अब यहां पर एलएसजी ने एक सौ इक्यासी रन बनाए थे, वहीं पर आरसीबी एक सौ तिरपन रन पर ऑल आउट हो गई थी, चेज नहीं हुआ। जबकि यहां भी अगर हम देखें तो दूसरा मैच 2023 के अंदर भी दूसरा मैच, पहला मैच चेज हुआ, दूसरा मैच चेज हुआ, तीसरा मैच फिर से यहां पर चेज नहीं हुआ। आंकड़ा देख रहे हैं तो उम्मीद हम यही कह सकते हैं कि हो सकता है सेकेंड इनिंग में रन चेज ना हो पाए, सिचुएशंस ऐसा कहता है, ठीक है, क्योंकि ओवरऑल कंडीशन देखा जाए तो दोनों का बराबर बराबर रेशियो है, बट सिचुएशन किस तरीके से होगा वो तो ग्राउंड पर पता चलता है। बट हमारी एनालिसिस के अकॉर्डिंग यही हो सकता है कि सेकेंड इनिंग में शायद रन चेज ना हो पाए। सिचुएशन होता है कि कौन सी टीम बैट फर्स्ट करती है, कौन सी टीम बैट सेकंड करती है, वो भी डिपेंड करता है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए दोनों ही इनिंग में मिलाकर तो आप ये मानकर चलिए कि 10 से 18 विकेट जो है दोनों इनिंग में गिर सकता है, दोनों इनिंग से मिलाकर, ठीक है। एवरेज स्कोर जो अगर देखा जाए तो 160 टू 190 के आसपास रह सकता है एवरेज स्कोर इस ग्राउंड पर। अब आइए थोड़ा सा हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि फर्स्ट इनिंग की जो बैटिंग ऑर्डर है वो किस तरीके से वर्क कर रहा है। मैं आपको ग्राउंड का हर एक पॉइंट समझाने वाला हूं, बिल्कुल तरीके से ध्यान से समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर फर्स्ट इनिंग की बैटिंग ऑर्डर की बात किया जाए, यहां तो ओपनिंग जोड़ी बिल्कुल फ्लॉप हुई थी, यहां पर तीनों चले, ठीक है। यहां पर भी एक ओपनर अच्छा चला, यहां पर भी चला, यहां पर भी चला, यहां पर भी चला, यहां पर दोनों लगभग चले, यहां पर, यहां पर, यहां पर, ठीक है। अब दोस्तों देखिए, जो समझना होता है ना, वहां पर बहुत लोग समझने की कोशिश नहीं करते हैं। हमें कहाँ समझना है, हमें इस बात को समझना है कि अगर इस एक मैच को छोड़ दिया जाए तो और जितने भी मैचेज हुए हैं तो दोनों ओपनर में से कोई एक ओपनर, वन ओपनर अच्छा खेल के जा रहा है। कंडीशन हम देख रहे हैं, ठीक है, दोनों ओपनर में से कोई एक ओपनर जो है वो बहुत बढ़िया खेल कर जा रहा है। बढ़िया का मतलब ऐसा भी बढ़िया है कि तिरासी रन जो कि कैप्टन बनने के लायक है, सिक्सटी रन वाइस कैप्टन बनने के लायक है, एक सौ एक रन कैप्टन बनने के लायक है, तिरासी रन कैप्टन बनने के लायक है, इक्यासी रन भी कैप्टन बनने के लायक है। मतलब समझ रहे हैं कि, अ, तकरीबन पांच बार ऐसा हो चुका है जब कोई पावर प्ले का यानी कि ओपनिंग जोड़ी में से कोई एक अच्छा खासा रन बनाकर गया है। यहां पर तो दोनों के दोनों कैप्टन वाइस कैप्टन के लायक हैं। तो सिचुएशन यही कह रहा है कि दोनों ओपनिंग जोड़ी में से कोई एक कैप्टन बन सकता है, ठीक है, यहां पर यह सिचुएशन होता है। तो हम एक ओपनर के साथ जा सकते हैं। बात करते हैं अगर नंबर तीन के प्लेयर की, तो 59, 37, 31 और 33, यानी कि 30 का आंकड़ा अगर देखा जाए तो तीन बार पार किया, एक चार, यानी कि 10 मैच में चार बार, 40% चांस है कि जो यहाँ पे तीन नंबर का प्लेयर चल सकता है। बट च-, बात करते हैं चार नंबर, अगर एवरेज देखा जाए 24, 52, 77, 48, 28, बाकी तीन बार यहां भी फ्लॉप हुए, यानी कि ओवरऑल हमें चार नंबर का प्लेयर भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके जा रहा है। पांच नंबर का प्लेयर एक बार चौरासी बनाता है, 26, 23 और 40। तो दोस्तों अब थोड़ा सा हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि क्या हो रहा है इस ग्राउंड पर, ओवरऑल कंडीशन क्या हो रहा है। हम पांच नंबर के बाद देखते हैं, यहां से ये ड्रीम टीम में आने वाले बैट्समैन नहीं है, ये ड्रीम टीम में आने वाला रन नहीं है, ये भी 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 नहीं है। मतलब हम एक चीज तो देख रहे हैं कि पांच से नीचे नंबर फाइव तक के बैट्समैन के बाद कोई भी यहां पर एज ए बैट्समैन रन बनाने वाला जो बैट्समैन है, रन बनाने वाला जो खिलाड़ी है, वो ड्रीम टीम में आने के लायक नहीं है। अब हम बात करते हैं इसके ऊपर, टॉप फाइव से ऊपर। तो टॉप फाइव से ऊपर की अगर बात करें तो कितने खिलाड़ी हैं जो बैटिंग फर्स्ट में ड्रीम टीम में आने के लायक हैं, या एवरेज निकालते हैं हम लोग। अगर एवरेज निकालते हैं तो देखिए एक बार यहां पर 84, यहां पर तीन प्लेयर निकल कर आते हैं दूसरे मैच में, तीसरे मैच में एक 50 और यहां पर एक 26, इसको भी ले लेते हैं, ठीक है। इसके बाद तिरासी, सैंतीस, बावन, यहां पर बासठ और सतहत्तर, यहां पर छप्पन, इकतीस, अड़तालीस, ठीक है। इसके बाद 101 और 28, इसके बाद यहां पर 45 और 27, तिरासी, तैंतीस, अट्ठाईस, इक्यासी, चालीस। दोस्तों एक एवरेज हम निकाल के देख रहे हैं कि लगभग मिनिमम दो, मैक्सिमम तीन, ठीक है, मिनिमम दो, देखिए दो भी है, तीन भी है, तीन दो तीन दो दो तीन दो, मतलब कि यहां पर कम से कम दो से तीन खिलाड़ी, हम एवरेज मानकर चलते हैं, तीन खिलाड़ी ऐसे होंगे जो पूरा रन, मतलब प्लेइंग इलेवन में से तीन बैट्समैन ही ऐसे होंगे जो यहाँ पर आपको पूरा रन बनाकर दे रहे हैं। और वो भी तीन बैट्समैन कौन होंगे, वो आपके टॉप फाइव में से होंगे, क्योंकि इसके नीचे के तो दोस्तों है नहीं, ठीक है, सिर्फ एक इसको छोड़ दिया जाए तो इसके नीचे का तो कोई है नहीं। तो ओवरऑल टॉप फाइव में से कोई तीन बैट्समैन अच्छा खासा रन बनाकर जा सकता है, ये यहाँ का रिकॉर्ड कह रहा है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो वो भी देखिए, चार नंबर पांच नंबर का खिलाड़ी एक बार चौरासी रन बनाता है, ठीक है। इसके बाद चार नंबर का खिलाड़ी एक बार सतहत्तर रन बनाता है, कैप्टेंसी के नॉक की बात कर रहा हूं। तीन नंबर का खिलाड़ी अभी तक कैप्टेंसी वाली पारी नहीं खेला है, नहीं तो दोनों पावर प्ले में से ओपनिंग जोड़ी में से कोई एक, ओवरऑल टॉप में से कोई एक निकल के आ रहा है। हालांकि कैप्टन और वाइस कैप्टन का जो फॉर्मूला है, कहां से आएंगे कैप्टन, कहां से वाइस कैप्टन आएंगे, ये सेक्शन में आपको जब लाइव आऊंगा तब बताऊंगा और टेलीग्राम पर टॉस के पहले बता दूंगा, ठीक है, कि सी और वीसी कहां से आ सकते हैं, कहां से चांसेज है, किस टीम से सबसे ज्यादा चांसेज है, ये भी मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा, तो टेलीग्राम से जुड़ के रहिएगा। अब इनको थोड़ा सा हम लोग रोटेशन को समझते हैं, ठीक है। रोटेशन क्या कहता है, बहुत ईजी है दोस्तों, बहुत ईजी है, आज का रोटेशन बहुत ईजी है, समझने की जरूरत है। सबसे पहले अगर कोई भी टीम बैट फर्स्ट करती है तो हमें क्या रखना है, एक ओपनर या तो वन ओपनर, ठीक है, या तो वन ओपनर या फिर दोनों प्लेयर को हम लेके जा सकते हैं, ठीक है, या तो किसी एक को या किसी दोनों को हम लोग लेके जा सकते हैं। इसके बाद नंबर तीन और नंबर चार, नंबर पांच और नंबर छह, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना है, तीन, चार और पांच में से किसी दो को आपको एक दूसरे के साथ रोटेट करना है। नंबर छह को तब रखिएगा जब आप दोनों ओपनर को ड्रॉप कीजिएगा। क्लियर है? आइए इसकी कंक्लूजन पे आगे बात करते हैं। यहां पर है एसआरएच पॉसिबल प्लेइंग और यहां पर आपके आरसीबी पॉसिबल प्लेइंग। अब थोड़ा सा देखते हैं, मान लीजिए कि एसआरएच की टीम जो है वो बैट फर्स्ट करती है, तो एक टीम रखना है जिसके अंदर ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा दोनों को हमने रख लिया। तीन, चार और पांच, यानी कि बचते हैं कौन, एडन मार्करम, रेड्डी और रविंद्र, राहुल त्रिपाठी, ठीक है। अब यहां पर हमने क्या देखना है, एडन मार्करम पिछले मैच में फ्लॉप गए थे, एन रेड्डी जो है पिछले मैच में बहुत बढ़िया पारी खेलकर गया, इस त्रिपाठी का जो है एवरेज स्कोर जो है वो बढ़िया निकलकर नहीं आ रहा है, ठीक है। तो हमें क्या करना है कि इन तीनों में से किसी एक को रखेंगे और इसके बाद सीधा हेनरी क्लासेन के पास चले जाएंगे, ठीक है, क्योंकि यहां से कोई दो खिलाड़ी फ्लॉप हो सकते हैं। देखिए सिचुएशन को समझना है, यहां से दो कोई दो खिलाड़ी फ्लॉप हो सकते हैं। हो सकता है कि एडन मार्करम मार्करम फ्लॉप हो जाए, या फिर हो सकता है एन रेड्डी फ्लॉप हो जाए, मार्करम जो है वो अच्छा खासा खेल कर जाए और उसके बाद रेड्डी और त्रिपाठी कुछ ना कर पाए और क्लासिन आकर लास्ट में तीस या चालीस रन बनाकर चला जाए, जो कि आपको भी पता है कि ये कैसे खिलाड़ी हैं। तो ये एक सिचुएशन बनता है। दूसरा सिचुएशन कि आपको क्या करना है, अब एक टीम के अंदर से आप अभिषेक शर्मा को ड्रॉप कर दीजिए, ट्रेविस हेड को ले लेते हैं, ठीक है। ट्रेविस हेड को ले लिया, मार्करम को ले लिया और सीधा हम लोग किसको ले लिए, हेनरिक क्लासेन को, ठीक है। इन दोनों को ड्रॉप कर दिया। इसके बाद फिर से तीसरी टीम जब बनाइए, ट्रेविस हेड, एन रेड्डी, मार्करम को ड्रॉप कर दीजिए, हेनरिक क्लासेन, ठीक है। तीन खिलाड़ी आ गए। तो कम से कम आपको दो से तीन खिलाड़ी हर हाल में बैटिंग फर्स्ट में रखना है एज ए बैट्समैन। क्लियर है? आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से रोटेशन करना है, ठीक है दोस्तों। अब यहां से अब हम बात करते हैं सेकेंड इनिंग से। सेकेंड इनिंग में हम क्या करेंगे, सेकेंड इनिंग कह रहा हूं, सेकेंड मतलब टीम। अब यहां पर देखिए, मान लीजिए कि आरसीबी बैट फर्स्ट करती है तो एक टीम रखेंगे जिसके अंदर फाफ, फाफ डुप्लेसी, विराट कोहली और ये दोनों हो गए। तीसरे टीम, और उसके बाद हम क्या करेंगे, विल जैक्स को रख लेंगे और रजत पाटीदार और मैक्सवेल, इन दोनों में से किसी एक को रखेंगे। एक और चीज जो न्यूज है, मैक्सवेल को थोड़ी सी इंजरी हुई है, ठीक है। हो सकता है कि मैक्सवेल ना खेले, हो सकता है कि मैक्सवेल ना खेले तो इनके जगह पे कैमरन ग्रीन आ जाएंगे प्लेइंग इलेवन में, ठीक है। लेकिन ज़्यादा नहीं है, अगर खेलते हैं, हालांकि रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, मैं आपको दिखाऊंगा आगे, खेलते हैं तब तो ठीक है, नहीं खेलेंगे तो कैमरन ग्रीन आएंगे, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, Virat Kohli, Faf du Plessis, Will Jacks और रजत पाटीदार और मैक्सवेल में से किसी एक को रखना हो तो रखेंगे, नहीं तो सीधा ड्रॉप करेंगे। लेकिन अब देखिए, अब तीस, अब नेक्स्ट टीम जब बनाएंगे तो क्या करेंगे, इसके बाद अगले टीम से विराट कोहली को ड्रॉप कर देंगे, ठीक है दोस्तों। अब ये बात मत कहना कि मैं विराट कोहली को ड्रॉप करने की बात कर रहा हूं, आपको आगे बहुत सारी चीजें बताऊंगा, मैं आपको कॉम्बिनेशन की बात कर रहा हूं, ठीक है। मैंने ये नहीं कहा कि Virat Kohli hundred percent drop flop होगा, लेकिन फ्लॉप हो सकता है। कैसे, मैं आपको आगे बताऊंगा। यहां से हमने विराट कोहली को ड्रॉप करके फाफ डुप्लेसी को अपने टीम में लिया, एक, एक ओपनर हो गया, इसके बाद विल जैक्स हो गया, इसके बाद मैक्सवेल खेलेगा तो मैक्सवेल को रख लेंगे, नहीं तो रजत पाटीदार को, ठीक है। ये सिनारियो हो सकता है। अब एक टीम बनाइए जिसके अंदर से डुप्लेसी, विल जैक्स को ड्रॉप कर दीजिए, पाटीदार और मैक्सवेल को रख लीजिए, ठीक है। तो ये ही कॉम्बिनेशन आपको तैयार करना है। क्लियर है? फिर से समझा दूं अगर कंफ्यूजन है तो। एक team Virat Kohli, Will Jacks, Maxwell, फिर दूसरी टीम विराट कोहली, Will Jacks और उसके बाद पाटीदार, ठीक है। ये तीन दो कॉम्बिनेशन हो गए। इसके बाद Faf du Plessis, Will Jacks, Rajat Patidar, Faf du Plessis, Patidar, Maxwell, Will Jacks और विराट कोहली दोनों को ड्रॉप कर दिए। जब दोस्तों इस कॉम्बिनेशन से बहुत सारे लोग बीस बीस टीम बनाते हैं, लेकिन कॉम्बिनेशन ही क्रिएट नहीं हो पाता, और यही कॉम्बिनेशन हमें क्रिएट करना है। किस तरीके से कॉम्बिनेशन क्रिएट होगा ये मैंने आपको यहां पर बता दिया। बाकी का जो कॉम्बिनेशन होगा वो टेलीग्राम पर मैं आपको शाम पांच बजे तक भेज दूंगा।
दोनों टीम से पांच पांच कॉम्बिनेशन भेजूंगा दोनों टीम से, ठीक है। Bat first, bat first SRH, bat first RCB, पांच पांच कॉम्बिनेशन भेजूंगा इन लोगों को रोटेट करते हुए, ठीक है दोस्तों। तो आई होप कि आपको सारी चीजें समझ आ गई होंगी। अब बात करते हैं कि फर्स्ट इनिंग की जो बॉलिंग ऑर्डर है वो किस तरीके से काम कर रही है। जिस तरीके से बॉलिंग ऑर्डर हो, बैटिंग ऑर्डर होता है उसी तरीके से बॉलिंग ऑर्डर भी होते हैं। यहां पर हम देखते हैं सबसे पहले right arm fast medium bowler, एक ऐसा बॉलर भी होगा यहां पर, ठीक है, राइट आर्म फास्ट बॉलर जो विकेट लेस जाएगा ही नहीं जाएगा, कम से कम एक तो है जो विकेट लेस नहीं जाएगा। क्लियर है। इसके बाद हम बात करते हैं एक लेग स्पिनर की। एक लेग स्पिनर आपको यहां पर एक से दो विकेट लेकर जा रहा है, सिर्फ एक मैच को छोड़ दिया जाए तो बाकी के टाइम पर विकेट लेकर जा रहा है, ठीक है। देखिए एक, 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 सिर्फ दो बार ऐसा हुआ है कि दो दो विकेट मिले हैं। लेकिन एक और सिनेरियो है, वो है राइट आर्म ऑफ ब्रेक का। ये जो ऑफ ब्रेक वाला बॉलर है वो कभी भी यहां पर विकेट लेस नहीं गया है। हालांकि लास्ट के तीन मैचेस पर ध्यान दिया जाए तो ऑफ ब्रेक बॉलर ने दो दो विकेट और एक एक विकेट लिए हैं। अब इसको हम किस तरीके से रोटेट करेंगे आगे आपको बता रहा हूं। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर्स की बात करें तो यहां पर थोड़ा सा एक विकेट एक विकेट, एक बार ही ऐसा हुआ है जबकि कोई लेफ्ट आर्म पेसर्स को दो विकेट मिले हैं, ज्यादातर एक विकेट ही मिला हुआ है। तो एक विकेट और यहां पर दो विकेट, तो दो विकेट वाले को हम ज्यादा प्रेफर करेंगे, समझ गए। आइए इसका थोड़ा सा कंक्लूजन पे समझते हैं। अब यहां पर मैंने आपके सामने लिखा हुआ है, ठीक है, कि सबसे पहले एक राइट आर्म फास्टर बॉलर को हमें हर हाल में रखना है और ऐसे बॉलर को रखना है जो डेथ में भी बॉलिंग करता हो, पावर प्ले में भी बॉलिंग करता हो। एक तो ऐसा हमें रखना है, ठीक है। और अगर यह भी देखना है कि अगर वो बॉलर पिछले दो मैच से फ्लॉप चले जा रहा है तो आज के मैच में उसके चलने के चांसेज भी बढ़ सकते हैं। क्लियर है। इसके बाद बात कर लेते हैं right arm off break. Right arm off break एक बॉलर हम रखेंगे जो कि हमने सिचुएशन देखा अभी। अब आपको रोटेशन कहां कहां पे करना है, अगर तीसरे बॉलर के ऑप्शन में आपको जाना है, जो कि मैं आपको आगे भी दिखाऊंगा बहुत सारी चीजें, तो left, left arm fast bowler या फिर लेग ब्रेक या फिर कोई एक राइट आर्म मीडियम फास्टर, ठीक है, इन तरीके से आपको रोटेट करना है। इसकी सिचुएशन को भी मैं आपको समझा देता हूं। देखिए अब बात कर लेते हैं, अगर एसआरएच की टीम बॉल फर्स्ट करती है तो यहां से क्या क्या है। लेफ्ट आर्म में है टी नटराजन, ठीक है, और आपके हैं जयदेव उनादकट, ठीक है। राइट आर्म में है भुवनेश्वर कुमार या पैट कमिंस, ठीक है। तो आपको या तो पैट कमिंस या भुवनेश्वर कुमार, इन दोनों में से किसी एक को हर हाल में रखना है। क्लियर है, इन दोनों में से किसी एक को हर हाल में रखना है। इसके बाद आपके पास अगर ऑफ ब्रेक बॉलर नहीं है तो शहबाज अहमद जो है इनके बॉलिंग करने के चांसेज ज्यादा बढ़ सकते हैं। इनफैक्ट हालांकि उधर से लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन बहुत कम है, तो ऑफ ब्रेक बॉलर को आ, मुझे नहीं लगता है कि ऑफ ब्रेक बॉलर को बॉलिंग दिया जा सकता है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स होंगे। तो आपको रोटेट कहां करना है, ठीक है, दोनों में से किसी एक राइट आर्म फास्टर को ले लीजिए और फिर आप ले लीजिए left arm fast medium bowler, दोनों में से किसी एक को, या तो जयदेव उनादकट या फिर टी नटराजन। और तीसरे में अगर आपको रोटेट करना होगा तो फिर आप कहां पे जाइएगा, अब्दुल शमद के ऊपर। क्लियर है। उसी तरीके से आरसीबी में देखा जाए तो यहां पर विशाख, विशाख है, विजय, यहाँ पे सिराज है, यहाँ पे आकाशदीप है और टोपले जो है आपको लेफ्ट, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन नहीं, left arm medium fast bowler है, ठीक है। अब यहां पर सिचुएशन को हमें समझना है कि क्या हो सकता है। एम सिराज, आकाशदीप और विशाख, विजय, इन तीनों में से किसी हम दो के साथ जाएंगे, इन तीनों में से हम किसी दो के साथ जाएंगे। और इसके बाद एक ऑप्शन बचता है Will Jacks या फिर मैक्सवेल। अगर मैक्सवेल नहीं खेलते हैं तो Will Jacks तीन से चार ओवर डाल सकते हैं। Will Jacks जो है तीन से चार ओवर डाल सकते हैं। रीजन ये देखिए, यहां पर दो प्लेयर लेफ्ट हैंडेड है, क्लियर है। फर्स्ट पावर प्ले में ही दो प्लेयर लेफ्ट हैंडेड है, तो मुझे लगता है कि जब तक ये लोग खेलेंगे तब तक इनके रखने, बॉलिंग करने के चांसेस बढ़ सकते हैं। तो तीन से चार या दो से चार मानकर चलिए कि ये ओवर करके जाएंगे। तो आपको रोटेशन ऐसे ही करना है, जैसे कि मान लीजिए आपने रख लिया किसको, एम सिराज को और विजय को, इन दोनों को रख लिया और Will Jacks तो बैटिंग से हैं ही। फिर आप क्या कीजिए कि एम सिराज और आकाशदीप, ठीक है, फिर आकाशदीप और विजय, इस तरीके से आप रोटेशन कीजिएगा और इनको रोटेट करना है, फिक्स करने की जरूरत नहीं है। बात कर लेते हैं सेकेंड इनिंग की जो बैटिंग ऑर्डर है वो किस तरीके से यहां पर जो है काम कर रही है। तो सेकेंड इनिंग की बैटिंग ऑर्डर को ध्यान से देखिए, दोनों ओपनर यहां पे अच्छा खेले, यहां पर ओपनिंग जोड़ी फ्लॉप हुई, यहां पर एक फ्लॉप हुआ एक चला, फिर यहां भी एक फ्लॉप हुआ एक चला, यहां भी एक चला एक फ्लॉप हुआ, यहां भी एक फ्लॉप हुआ एक चला, ठीक है, यहां भी एक फ्लॉप एक चला, दूसरा फ्लॉप हुआ, यहां पर दोनों चले हैं और यहां पर भी लगभग दोनों ही फ्लॉप हुए, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, एक चीज जो हम देख रहे हैं, दोनों ओपनर के चलने के चांसेज सिर्फ दो बार है, मात्र 20% ऐसा चांस दिखाई दे रहा है जब दोनों के दोनों ओपनर चलेंगे, नहीं तो दोनों में, दोनों के फ्लॉप होने की चांसेज भी देखा जाए तो लगभग दो और तीन बार, यानी कि 20% से 30% यही चांस है। 20% चांस है कि दोनों चलेंगे, 30% चांस है कि दोनों के दोनों फ्लॉप भी होंगे। लेकिन बाकी के चांसेस यही दिखाई दे रहा है कि कोई एक ओपनर जो है यहां पर ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके जा रहा है। इनफैक्ट तीन नंबर के प्लेयर की बात करें तो लेटेस्ट जो अभी मैचेज हुए हैं उसके अकॉर्डिंग देखा जाए तो तीन नंबर का प्लेयर यहां पर ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर रहा है। इनफैक्ट चार नंबर के प्लेयर का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है, सिर्फ दो मैच को छोड़ दिया जाए तो, सिर्फ दो मैच को छोड़ा जाए तो। बाकी आपको रोटेशन कहां करना है, जो पहले के मैचेज हुए हैं, जो पहले मैचेज हुए थे 2023 के अंदर, तो यहां पर आप सिचुएशन देख रहे हैं कि ये जो पांच, छह और सात में से है ना, यहां पर भीड़ लगी पड़ी है। लेकिन अभी जो फिलहाल मैचेज हुए हैं ये लोग फ्लॉप होके जा रहे हैं दोस्तों। सिर्फ ये दो सात नंबर का प्लेयर जो है ठीक ठाक खेला, लेकिन वो एवरेज जो परफॉर्मेंस दिखाई दे रहा है, आप फिर से देखिए, यहाँ पर मैं हटा रहा हूँ, जो लास्ट के तीन मैच हुए, यहाँ से यहाँ से अंदर हम देखते हैं तो लास्ट के जो तीन मैचेज हुए तो कोई एक ओपनर यहाँ पर ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके जाएगा, ठीक है। इसके बाद तीन नंबर का खिलाड़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके जा रहा है, चार नंबर का खिलाड़ी, पांच नंबर का तो खिलाड़ी फ्लॉप ही है, ठीक है, ये भी फ्लॉप है, यहां पर ये एक ये परफॉर्मेंस दिखाई दे रहा है। अब इसका जो कंक्लूजन है क्या है मैं आपको दिखा रहा हूं। अगर एनी टीम बैट सेकंड करती है, कोई भी टीम अगर बैट सेकंड करती है तो हमें किस तरीके से रोटेशन करना है। वन ओपनर, या तो एक ओपनर को रखना है या फिर नहीं रखना है। नंबर तीन और नंबर चार, नंबर तीन और नंबर चार, या फिर सीधा नंबर सात। अगर आप नहीं रखते हैं इनको तो नंबर सात के प्लेयर के साथ भी जा सकते हैं, या फिर अगर आप इन दोनों ओपनर को नहीं रख रहे हैं, मान के चलिए दोनों ओपनर को नहीं रख रहे हैं, तो फिर आप नंबर वन के प्लेयर को अपने टीम में जरूर शामिल कीजिएगा। कैसे? अब मानकर चलिए कि एसआरएच की टीम जो है वो सेकंड बैट करती है, ठीक है, तो आपको क्या करना है, एक टीम सिर्फ बनाना है ऐसा जिसमें आपको इन दोनों को रखना है। इसके बाद नेक्स्ट टीम में या तो ट्रेविस हेड को ड्रॉप कीजिए या फिर अभिषेक शर्मा को ड्रॉप कीजिए, दोनों में से किसी एक को आपको ड्रॉप करना पड़ेगा। ये एक रिस्क लेना पड़ेगा, ये रोटेशन है दोस्तों। मैं बोलूंगा ट्रेविस हेड को ड्रॉप कर दूं और मान लो यही चल गया, अभिषेक शर्मा एक फ्लॉप हो गया तो, लेकिन जो मैं सिचुएशन है जो मुझे गाइड करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हैं। मान लीजिए कि आप अभिषेक शर्मा के साथ चले गए, ट्रेविस हेड को आपने ड्रॉप कर दिया, ठीक है। इसके बाद आपको क्या करना है, एन रेड्डी और एडन मार्कराम, इन दोनों को अपने टीम में रख लेना है, एक टीम बनानी है। इसके बाद नेक्स्ट टीम बनाइए, इसमें से फिर से अभिषेक शर्मा को रखिए, इसके बाद मार्कराम और सीधा हेनरी क्लासेन, फिर इन दोनों को ड्रॉप कर दीजिए। हो सकता है ना कि एन रेड्डी भी फ्लॉप हो जाए, ऐसा तो नहीं है कि रेड्डी कंटिन्यू चलेगा ही चलेगा। तो ये कॉम्बिनेशन और सेम कॉम्बिनेशन फिर अभिषेक शर्मा को ड्रॉप करके और जो कॉम्बिनेशन मैंने आपको बताया, ठीक है, वैसे ही चलना है, ठीक है, क्लियर है। इस तरीके से आप रोटेट कर सकते हैं सेकेंड इनिंग में। सेम कंडीशन आपको यही होगा, ठीक है। एक टीम बनाइए जिसके अंदर विराट कोहली, इसके बाद आपके आ जाएंगे Will Jacks और मैक्सवेल, ठीक है। फिर नेक्स्ट टीम बनाइए जिसके अंदर आप रखिए कोहली, पाटीदार और मैक्सवेल, ठीक है। फिर बनाइए फाफ डुप्लेसी और मैक्सवेल और उसके बाद सीधा फिर Will Jacks, ठीक है, ये कॉम्बिनेशन हो गया। फिर फाफ डुप्लेसी, पाटीदार और मैक्सवेल या फिर कैमरॉन ग्रीन, नहीं तो सीधा Will Jacks, इन तीनों को ही उठा लीजिए, ठीक है। तो ये एक कॉम्बिनेशन आपको अलग-अलग तरीके से बनाना पड़ेगा। अब आइए देखते हैं कि सेकेंड इनिंग की जो बॉलिंग ऑर्डर है वो क्या कह रही है। सेकेंड इनिंग के बॉलिंग ऑर्डर में देखा जाए तो लेफ्ट आर्म कोई पेसर जो है ना, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, विकेट नहीं मिला, एक विकेट। सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है कि तीन विकेट मिला है किसी एक लेफ्ट आर्म पेसर्स को, ठीक है। सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है कि तीन विकेट मिला है, नहीं तो या तो एक विकेट मिले हैं या फिर नहीं मिले हैं। लेकिन राइट आर्म फास्ट बॉलर जो है सेकेंड इनिंग में, ठीक है, ज्यादातर टाइम तीन तीन विकेट लेकर गया हुआ है। आप देख रहे हैं, इसके बाद दो दो विकेट भी है, यहाँ पर एक विकेट नहीं, यहाँ पर यहाँ पर भी तीन विकेट गिरे हैं, ठीक है। तो हम एक सिचुएशन देख रहे हैं कि कोई राइट आर्म फास्ट बॉलर जो है तीन विकेट लेके जा रहा है। हालांकि एक राइट आर्म फास्टर तो तीन तीन विकेट लेके जा रहा है और दूसरा भी उसके साथ पीछे पीछे लगा हुआ है जो दो दो विकेट भी लेकर गया हुआ है। देख रहे हैं, एक एक विकेट भी है, यानी कि जब तीन विकेट एक ले रहा है तो दूसरा दो विकेट ले रहा है, जब दो विकेट ले रहा है तो दूसरा एक विकेट ले रहा है, ठीक है। यहां भी देखिए तीन और दो का रेशियो, यानी कि दो राइट आर्म फास्ट बॉलर यहां पे चल रहे हैं। स्पिनर्स की बात करते हैं, ओवरऑल यहां पर सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है कि कोई स्पिनर विकेट लेके गया, नहीं तो ज्यादा टाइम पर स्पिनर्स को विकेट नहीं मिले हैं। अगर कोई लेकर गया है कभी कभार एक विकेट तो वो है left arm orthodox. I hope दोस्तों आपको ये बातें समझ में आ गई होंगी कि क्या हो रहा है यहां पर। देखिए, तो मैंने उसका कंक्लूजन क्या निकाला है कि हमें अपने टीम में किसी भी सूरत में राइट आर्म फास्ट बॉलर दो हर हाल में रखना है। तीसरा जो होगा वो रोटेशन में होगा। कौन होगा? या तो लेफ्ट आर्म या फिर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स या फिर लेग ब्रेक। इनमें से कोई आपको दिखेगा जिसके पॉइंट्स कम होंगे, जो ट्रम्प प्लेयर होगा वही यहां पर आ सकता है ड्रीम टीम में, जो 30 से 35 पॉइंट देके जा सकता है। तो ये कंडीशन आपको समझ में आ गया होगा। मान लीजिए कि आरसीबी जो है सेकंड बॉल कर रही है, तो आपको क्या करना है, एक टीम बनाना जिसके अंदर सिराज और आकाशदीप इन दोनों को रख लिया। दूसरा जो होगा हो सकता है या तो ऑफ ब्रेक को रख लेंगे, ठीक है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स तो यहाँ पे है नहीं, या फिर आप आर टोपले के साथ जाएंगे, मतलब सिराज, आकाशदीप, टोपले। फिर आपको क्या करना है, सिराज, विजय और टोपले। फिर क्या करना है, आकाशदीप, विजय और टोपले, ठीक है। ये ही कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पर बैठाना है, यहां से ये विकेट लेके जा सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से ही दोस्तों आपको कॉम्बिनेशन बनानी है, यानी कि दो राइट आर्म फास्ट बॉलर हर हाल में जरूरी है। तीसरे को हम रोटेट करेंगे और उसको भी रोटेट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि विल जैक्स अवेलेबल है या फिर मैक्सवेल आपको ऑलराउंडर सेक्शन से मिल जाएंगे ऑफ ब्रेक के तौर पे। यहां पर देखिए दो राइट आर्म फास्ट बॉलर हैं, पैट कमिंस और भुवनेश्वर कुमार, इन दोनों को रखिए। तीसरे में रोटेशन कहां करना है, या तो उनादकट या फिर टी नटराजन, क्लियर है, या फिर आपके शहबाज अहमद। तो ये कुछ कंडीशंस है, इसी तरीके से हमारी बेहतर टीम बन सकती है। जो लोग अभी तक गेमसिस 11 डाउनलोड नहीं किए हैं, जाइए डाउनलोड कीजिए। बिल्कुल दोस्तों फ्री एंट्री है, रोज चल रहा है, रोज चल रहा है, फ्री एंट्री है। पचास हजार का गिव अवे कॉन्टेस्ट है, पचास हजार रुपए का। फर्स्ट प्राइज पर यहां पर आपको पच्चीस हजार रुपए मिलेंगे, पच्चीस हजार रुपए मिलेंगे जो फर्स्ट प्राइज आएगा, और कोई पैसे नहीं लगाना है। और आप अगर एक नंबर पे आते हैं तो आपको पच्चीस हजार रुपए मिलेंगे, ठीक है। और ग्रैंड इलेवन, ग्रैंड इलेवन आपको यहां पर अपना रेफरल कोड डालना है। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है लिंक दिया हुआ है, जाइए फटाफट डाउनलोड कीजिए। Grand11 आपको जो है वहां पे अपना रेफरल कोड डालना है, वहां से आपको एक्स्ट्रा बोनस मिल जाएगा। और अगर आप और भी कॉन्टेस्ट खेलना चाहते हैं तो यहाँ पे 20 लाख रुपए का प्राइस पूल वाला जो है आपको यहाँ पर कॉन्टेस्ट मिलेगा, जहां पर फर्स्ट रैंक 1 टू 100 रैंक आना बहुत ईजी होगा दोस्तों, क्योंकि मात्र पच्चीस हजार से लेकर पैंतीस हजार ही लोग हैं। जहां पर आपके पास लाखों लोग दिखाई दे रहे हैं, वहीं पर आपका यहां पर जो है मात्र 25 से पैंतीस हजार ही लोग दिखाई देंगे। और फर्स्ट प्राइस जो है आपको यहाँ पर तीन लाख रुपए का है, तो बहुत ईजी है जीतना। अच्छे खासे लोग यहाँ पर प्रॉफिट कमा रहे हैं, आप भी खेल के ट्राई कीजिए। अब देखिए दोस्तों, एक और है जो ट्रिक्स हैं, इसको कहा जाए तो बहुत सारे लोग जो है थोड़ा सा इस सिनारियो को थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे कि मैं क्या बोल रहा हूं, बट दो प्लेयर ऐसे हैं जो बहुत ही हाई हाई सिलेक्शन परसेंट के हैं और बड़े प्लेयर हैं, जो बिग प्लेयर हैं, ठीक है। ये जो है बिग प्लेयर है, दो बड़े प्लेयर हैं जो हर हाल में आपको टीम में दिखाई देंगे। तो मतलब मेरे कहने का मतलब यह है कि विराट कोहली और हेनरी क्लासन, इन दोनों को एक साथ एक टीम में नहीं रखना है। और टीम में रखने का जो रेशियो होगा वो 10% से लेकर मात्र 20% का रेशियो आप रखिएगा, ठीक है। 10% से 20% का रेशियो रखिएगा, मतलब कि विराट कोहली और हेनरी क्लासन ये दोनों एक टीम में मत रखिएगा। एक टीम में मान लीजिए कि अगर आप छह टीम से जा रहे हैं, ठीक है, तो दो टीम में विराट कोहली को सिर्फ रखिए, दो टीम में सिर्फ हेनरी क्लासन को रखिए, एक टीम दो टीम के अंदर अगर आपको रखना होगा तो फिर आप इन दोनों को एक साथ रखिएगा। लेकिन ऐसी टीम जरूर बनाइएगा जिसमें दोनों को एक दूसरे के साथ, मतलब दोनों को एक साथ नहीं रखना है, ये समझिएगा, ठीक है, क्योंकि दोनों में से कोई एक चांस है कि शायद वो ड्रीम टीम में ना आए। अब दोस्तों आरसीबी बैट्समैन 2024 किसका क्या क्या रिकॉर्ड है। विराट कोहली अच्छे टच में दिखाई दिए हैं, सतहत्तर, तिरासी, एक सौ तेरह, सिर्फ दो तीन बार ऐसा हुआ है जब ये फ्लॉप हुए हैं और तीन बार ऐसा हुआ है जब इन्होंने अच्छा रिकॉर्ड बनाया है। फाफ डुप्लेसी 35, बाकी तीन मैच में फ्लॉप हुए, लेकिन लास्ट के दो मैच में अच्छा खेल कर गए हैं। रजत पाटीदार भी अच्छे टच में दिखाई देने लगे हैं अब। मैक्सवेल के बल्ले से अभी अच्छी पारी नहीं आई है, अगर खेलते हैं तो ये जरूर रखिएगा, आज ये कुछ अच्छा करके जा सकते हैं। दिनेश कार्तिक जब मौका मिल रहा है तो अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, सिर्फ दो बार ऐसा हुआ है जब अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया, और वैसे भी इनकी बैटिंग लास्ट में आती है, लेकिन ओवरऑल परफॉर्मेंस अच्छा है। लैमरॉर की बात करें सत्रह और तैंतीस है, ठीक है। आरसीबी बॉलर्स की बात करें, एम सिराज दोस्तों सिर्फ एक बार ही ऐसा हुआ है जब इनको दो विकेट मिले हैं, नहीं तो एक एक विकेट और विकेट भी नहीं मिले हैं। आज के मैच के लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होंगे, एक विकेट का रेशियो हम मान के चलते हैं, रीजन भी मैं आपको बताऊंगा आगे चल के, ठीक है। इसके बाद यहां से आपको दिखाई देंगे और कोई तो कुछ खास है नहीं। आर टोपले की बात करते हैं, ठीक है, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था, उसके पहले दो और एक विकेट है। और देखिएगा ये फर्स्ट और सेकंड इनिंग में ही विकेट मिल रहे हैं। विजय की बात करते हैं, एक बार खेले एक विकेट, दूसरी बार खेले एक विकेट, यानी जब खेल रहे हैं तो विकेट मिल रहा है। Will Jacks last match में ओवर दो डाले थे जिसमें से इनको एक विकेट मिले हुए हैं। आकाशदीप को भी एक विकेट मिला हुआ है, ठीक है। मैं आपको आगे बहुत सारी चीजें समझाने वाला हूं, इसलिए अभी मैं कट टू कट चल रहा हूं। एसआरएच के बैट्समैन की बात करते हैं जो 2024 में है, ठीक है, जिन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया है। उसके अंदर अगर ध्यान से देखा जाए तो ट्रेविस हेड एक बार बासठ, एक बार इकतीस, दो बार कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, हार्ड हिटर बैट्समैन है, अगर चार पांच ओवर भी रह जाता है तो अच्छा पारी खेल के जाएगा। अभिषेक शर्मा थोड़ा सा अच्छे टच में दिखाई दे रहे हैं, लास्ट मैच में सिर्फ सोलह पे आउट हुए हैं।
इसके बाद आपके त्रिपाठी साहब कुछ खास परफॉर्मेंस नजर नहीं आ रहा है, वैसे भी ये फर्स्ट बैट में अच्छा खेल जाते हैं। एडन मार्करम का जो बढ़िया रिकॉर्ड है दोस्तों वो सिर्फ सेकेंड इनिंग में ही आता है, कभी कभार फर्स्ट इनिंग में अच्छा खेलते हैं, याद रखिएगा, नहीं तो सेकेंड इनिंग में इनकी अच्छी पारी आती है, फर्स्ट इनिंग में उतनी अच्छी नहीं आती है। सिर्फ अभी तक छह मैच में सिर्फ सॉरी पांच मैच में सिर्फ दो बार ही अच्छा परफॉर्मेंस किया। हेनरी क्लासेन आपको रखना पड़ेगा, लास्ट के दो मैच से फ्लॉप चले जा रहे हैं। अब्दुल समद मौका मिला, अच्छा अच्छा खेल कर गया। शहबाज अहमद बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ही पॉइंट देके जा रहे हैं ऑलराउंडर सेक्शन से। एन रेड्डी लास्ट मैच में बहुत अच्छा पारी खेला था, चौसठ रन। एसआरएच की बॉलर्स की बात कर लेते हैं। भुवनेश्वर कुमार पहले विकेट नहीं मिला था, अब इनको एक से दो विकेट मिलना शुरू हुआ है। राइट आर्म फास्टर बॉलर है तो ध्यान रखिएगा जो मैंने आपको बताया है। पैट कमिंस एक दो एक एक। इसके बाद आपके अहमद साहब को देखिए, शहबाज अहमद कंटिन्यू विकेट लेके जा रहे हैं, सिर्फ एक बार विकेट नहीं मिला एक ओवर में, बाकी विकेट लेके मिल रहा है। जयदेव उनादकट एक बार दो विकेट, बाकी एक एक विकेट का रेशियो है और किसी का कुछ खास है नहीं। एन रेड्डी भी बॉलिंग कर सकता है, ये बात दिमाग में रखिएगा। अगर एन रेड्डी भी बॉलिंग कर रहा है तो फिर हम किसी एक बॉलर को हटा के रेड्डी के साथ जा सकते हैं। आरसीबी के batsman head to head Virat Kohli, अब यहां से समझिएगा दोस्तों जरूरी है। विराट कोहली एक बार 33 और एक बार 100 रन, बाकी तीन बार आप देख रहे हैं बुरी तरीके से फ्लॉप हुए हैं हेड टू हेड में। फाफ डुप्लेसी एक बार फ्लॉप हुए हैं, बाकी दो बार बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है हेड टू हेड में फाफ डुप्लेसी का। विराट कोहली एक बार 100 बनाए, लेकिन तीन बार ये अच्छी खासी फ्लॉप भी हुए हैं। रखना होगा तो या तो सीवीसी नहीं तो सीधा ड्रॉप। ग्लेन मैक्सवेल, ठीक है, जब भी खेले अच्छा पारी हुआ, सिर्फ दो मैच फ्लॉप हुए, बाकी के तीन मैच में अच्छा रिकॉर्ड है। दिनेश कार्तिक एक बार खेले हैं, तीस रन बनाए। तो यहां से दोस्तों जो दिखाई दे रहा है तीन प्लेयर ऐसे हैं जो अच्छा भी है और बेकार भी है। विराट कोहली का तीन बार ड्रॉप होने के चांसेस सबसे ज्यादा दिखाई दे रहे हैं और आज इनको बहुत सारे लोग लेकर जाएंगे। अगर आप इन पे रिस्क लीजिएगा और अगर ये फ्लॉप होते हैं तो आपकी टीम अच्छी रैंक पे जा सकती है। अब देखिए एम सिराज की बात करते हैं, एक बार सेकंड इनिंग में दो विकेट, एक बार फर्स्ट इनिंग में एक विकेट, बाकी तीन टाइम पूरी तरीके से फ्लॉप हुए हैं, ठीक है। और किसी का कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं। मैक्सवेल दो ओवर में एक विकेट। एसआरएच के जो बैट्समैन है वो हेड टू हेड में कैसा परफॉर्मेंस किए, तो अभिषेक शर्मा एक बार सैंतालीस, बाकी के तीन टाइम ये फ्लॉप होकर गए हैं हेड टू हेड में आरसीबी के अगेंस्ट। त्रिपाठी साहब एक बार अट्ठावन और दो बार फ्लॉप हुए हैं। एडन मार्करम की बात करें इक्कीस और अट्ठारह, और हेनरिक क्लासेन की बात करें एक ही बार खेला हेड टू हेड में अभी फिलहाल पिछले पांच मैचेस के अंदर और 104 रन बना के गए हैं। बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, बहुत अच्छा खेलते हैं हेनरिक क्लासेन, स्पिन को भी बहुत अच्छा खेलते हैं, डेथ में भी इनकी रिकॉर्ड बहुत खतरनाक की होती है।
अब आइए बात करते हैं एसआरएच के बॉलर्स। भुवनेश्वर कुमार, सिर्फ एक बार ऐसा हुआ है जब इनको विकेट नहीं मिला, नहीं तो कंटिन्यू विकेट लेके जाते हैं। अभिषेक शर्मा बॉलिंग डाले हैं दो बार जिसमें विकेट नहीं मिला है। उमरान मलिक को एक एक विकेट मिला है, एक बार विकेट नहीं मिला। टी नटराजन को कंटिन्यू विकेट मिला हुआ है, इसीलिए मैं कह रहा था उनादकट की जगह पे आप टी नटराजन के साथ भी जा सकते हैं, ठीक है। फारूकी विकेट नहीं मिला, यानसेन को भी एक बार एक विकेट, तीन विकेट मिले हैं। अब आइए दोस्तों, जो मेन पार्ट है आपको समझना है। आई होप कि आप सभी को ये चीजें दिखाई दे रही होंगी। ये जो चीज है ये क्या है, इसके बारे में हम सबसे पहले बात करते हैं। ये जो पॉइंट है ये मैं आपको ये समझाने के लिए लेके आया हूं कि जब भी इस ग्राउंड पर मैच हुआ है, इस ग्राउंड पर अभी तक लगभग तीन मैचेज हुए हैं। तीन मैच इस ग्राउंड पर अभी तक हुआ है और ये तीन मैच के ड्रीम टीम है, तीन मैच के ड्रीम टीम है। तो यहां पर जो मैं आपको समझाना चाहता हूं वो क्या है, ये देखिए। सबसे पहले तो एक तो ये चीज है कि विकेट कीपर सेक्शन में यहां पर चार प्लेयर आए हैं, यहां पर एक और यहां पर तीन प्लेयर आए हैं, ठीक है। इस ग्राउंड की बात करता हूं मैं, हेड टू हेड की या फिर ये जब भी खेले उसकी बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं सिर्फ और सिर्फ ग्राउंड की, ठीक है। इसके बाद बैटिंग सेक्शन से दो, तीन और तीन, ठीक है। लेकिन जो हमारा मेन पार्ट है वो भी है ऑलराउंडर। ऑलराउंडर से कम से कम हमें दो प्लेयर हर हाल में अपने टीम में रखना है। ऑलराउंडर सेक्शन से दो प्लेयर कम से कम हमें हर हाल में टीम में रखना है। लेकिन जो जरूरी है ना वो क्या है, हम ये देखते हैं कि यहां पर ऑलराउंडर्स भी चल रहे हैं, बैट्समैन भी चल रहे हैं, विकेट कीपर्स भी चल रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर बात करें थोड़ी सी थोड़ी सी चीजों को समझने की जरूरत है। फर्स्ट मैच जब हुआ तो यहां पर एक बॉलर जो है वीसी बना है। इसके बाद दोस्तों आप देख रहे हैं यहां पर अभी तक कोई बॉलर वीसी नहीं बना या कैप्टन नहीं बना इस ग्राउंड पे। कैप्टन बॉलर्स में से नहीं आ रहे हैं, मैं आपको यही दिखाना चाहता था, ठीक है। देखिए अंठावन पॉइंट, छप्पन पॉइंट, चौवन पॉइंट, सैंतीस पॉइंट, तैंतीस पॉइंट, सत्तानवे पॉइंट, छप्पन, इकतालीस, यानी कि कोई भी सिर्फ एक इसको छोड़ दिया जाए तो कैप्टन जो है सीवीसी जो है आपके ऑलराउंडर सेक्शन से, मतलब सॉरी बॉलर सेक्शन से नहीं आ रहा है। अब कहां से आ रहा है तो देखिए, एक बार बैट्समैन विराट कोहली बने, दूसरे बार कैप्टन फिर विराट कोहली बने, तीसरे बार कैप्टन फिर एक बैट्समैन बना। मतलब आप समझ रहे हैं कि बैट्समैन, ठीक है, बैट्समैन कैप्टन बना, बैट्समैन कैप्टन बना, बैट्समैन कैप्टन बना, मतलब कि कैप्टन जो बन रहा है ना वो बैट्समैन बन रहा है ओवरऑल इस ग्राउंड पे। और यही मैं आपको जब फर्स्ट इनिंग और सेकंड इनिंग का जो बैटिंग ऑर्डर दिखा रहा था तब भी आपको मैंने यही बात बोली थी कि कोई ना कोई बैट्समैन जो है वो आपको सीवीसी बनते हुए दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो और हमें मतलब ज्यादा बॉलर्स भी नहीं दिखाई दे रहे हैं, तीन तीन तीन, हर हाल में कम से कम तीन जो बॉलर हैं, हमें तीन बॉलर किसी भी कीमत पे तीन बॉलर हमें अपने टीम में रखने ही रखने हैं। बैट्समैन के तौर पे देखा जाए कि कितने बैट्समैन आ रहे हैं यहां से, इस ग्राउंड से कितने बैट्समैन आ रहे हैं, एक, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ठीक है। इसके बाद यहां पे ये सातवां भी ले लीजिए, यहां से एक, दो, तीन, चार और पांच, इसके बाद आपके छः और सात, ठीक है, ये भी बैट्समैन में ही आ जाएंगे, हालांकि हैं तो ऑलराउंडर, बट देखते हैं अभी। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और इन दोनों में से कोई एक था जो अच्छा रन बना के गया था, सात। मतलब दोस्तों आप देख रहे हैं एज ए बैट्समैन ध्यान से देखा जाए तो लगभग छह से लगभग छह से सात प्लेयर ऐसे निकल के आ रहे हैं जो सबसे ज्यादा जो पॉइंट्स है वो बैटिंग सेक्शन से आ रहा है। क्लियर है, समझ गए? तो यही मुझे दोस्तों आप लोगों को समझाना था, इससे आप लोगों को बहुत हेल्प मिलेगी टीम बनाने में। तो दोस्तों ये आपके सामने दिखाई दे रहा है, यहां से ये लास्टली ये जो है आपके सामने ये प्लेयर्स हैं फिलहाल के लिए, मैंने अभी आपको बताया है, बाकी मैं लाइव आऊंगा तब भी बताऊंगा और आपको टॉस के टाइम से, टॉस के पहले ही आपको सारी चीजें मैं भेजूंगा, रोटेशन भी भेजूंगा, कॉम्बिनेशन भी भेजूंगा, ताकि आप एक बेहतर टीम बना सके। मैंने यहाँ पर बंगलौर की तरफ से फाफ डुप्लेसी को रखा है, ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा, यहाँ पर मैंने इन दोनों को रखा है, ठीक है। इसके बाद आपके एडन मार्कराम, अब आप चाहें तो एडन मार्कराम की जगह पे आप कोहली को रख सकते हैं, कोहली को रख सकते हैं, या फिर अगर आप चाहें तो कोहली या फिर पाटीदार, ठीक है, याद रखिएगा कोहली या पाटीदार, इन दोनों में से किसी एक के साथ जा सकते हैं मार्कराम की जगह पे। Will Jacks को रखा, चूंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों से ही ये पॉइंट देंगे। इसके बाद मैंने एनके रेड्डी को रखा, पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था और बॉलिंग भी कर सकता है, ठीक है। पैट कमिंस है, एम सिराज है, टी नटराजन है और विशाल। मैंने फिलहाल स्पिनर्स को अपने टीम में जगह नहीं दिया है और स्पिनर्स के तौर पे हमारे पास Will Jacks already मौजूद हैं और हो सकता है अभिषेक शर्मा को कुछ बॉलिंग मिल जाए, तो ये फिलहाल के लिए है। I hope कि आपको दोस्तों बहुत सारी चीजें समझ में आ गई होंगी, इसके अकॉर्डिंग ही टीम बनानी है। बाकी जितनी भी डिटेल्स है लाइव में मैं शेयर करूंगा, टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाइएगा। टेलीग्राम पे मैं आपको जो है बहुत सारी कॉम्बिनेशंस भेजने हो भेजने वाला हूं आज के मैच के लिए। I hope आप लोगों को आज बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।